दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे न्यूजीलैंड वर्सेस पाकिस्तान के बीच खेले जाने वाले टी ट्वेंटी I match के बारे में। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका रिकॉर्ड जो है अगर मैं आपको बताऊंगा और उनका सिलेक्शन भी देखोगे तो ना के बराबर है और रिकॉर्ड काफ़ी तगड़ा है दोस्तों, और उम्मीद है कि वो इस मैच में चलेंगे और अगर वो चलेंगे तो हमें जो है आसानी से विन करवा देंगे। तो कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन हमें किसे करना है दोस्तों, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों अगर सबसे पहले बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, तो हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अगर मैं रिसेंट मैचेस का आपको रिजल्ट भी बताऊँ ना तो आप खुद भी देख सकते हो दोस्तों, लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी देखिए। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, लिंक आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। सबसे पहले MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है, लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में, तो उससे पहले मैं आपको एक गिव अवे के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में हमने जो है ना फाइव थाउजेंड रुपीज़ का फ्री गिव अवे रखा है। अब वो गिव अवे आप कैसे विन कर सकते हो, कैसे ज्वाइन कर सकते हो, तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को आपको लाइक कर देना है और सेकंड आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। अगर आप ये काम करते हो तो आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ का फ्री गिव अवे विन कर सकते हो। तो फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों अब बात करें हमारी टीम के बारे में, तो देखिए दोस्तों ये जो है पांच टी ट्वेंटी मैच की जो है श्रृंखला है, ठीक है, और इस पांच में से चार T twenty match already New Zealand जो है यहाँ पे विन कर चुकी है दोस्तों। तो न्यूजीलैंड यहाँ पे कुछ चेंज भी कर सकती है, ठीक है, कुछ ऐसे बेंच प्लेयर को यहाँ पे मौका मिल सकता है जो अभी तक इस सीरीज में नहीं खेले हो दोस्तों, क्योंकि न्यूजीलैंड ऑलरेडी ये श्रृंखला जीत चुकी है तो वो अपने बेंच प्लेयर को भी ट्राई कर सकती है। तो कुछ चेंज आपको नज़र आ सकते हैं। बाकी कौन से चेंज आपको नजर आएंगे वो मैं आपको टॉस के बाद उनके रिकॉर्ड वगैरह टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। बाकी मेन प्लेयर्स के रिकॉर्ड मैं आपको यहीं पे बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। अभी देखिए विकेट कीपर में मोहम्मद रिजवान का आपके पास ऑप्शन होने वाला है।
रिजवान का अगर आप देखोगे चार टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड जो अभी तक इन्होंने खेले न्यूजीलैंड के सामने दोस्तों, उसमें तकरीबन तकरीबन 140 प्लस इन्होंने रिकॉर्ड आ, मतलब इनका रिकॉर्ड रहा है 140 प्लस इन्होंने रन करे चार मैचेस में, जो कि एक अच्छा खासा रिकॉर्ड भी आप देख सकते हो दोस्तों। साथ ही साथ में टिम साइफर्ट आपको इस मैच में नजर आएंगे, ये भी अच्छे प्लेयर है दोस्तों। अगर आप रिकॉर्ड देखोगे रिसेंट का, हालांकि लास्ट मिनट में जीरो रन इन्होंने करे, लेकिन अक्सर जीरो वाले प्लेयर ही हीरो बनते हैं दोस्तों। उससे पहले थर्टी वन रन इन्होंने करे थे, बाकी फिर फाइव रन करे, थर्टी सेवन रन करे, एक मैच में चलते फिर दूसरे में फ्लॉप हो जाते, बट प्लेयर अच्छे, आप इनको रख सकते हो। फिलहाल मैं दोनों ही यहाँ से विकेट कीपर को लेके चल रहा हूँ दोस्तों। बाकी कॉनवे अगर खेलेंगे तो मैं टॉस के बाद आपको बता दूंगा। बैटिंग के बारे में हम बात करें, फिन एलन का आपके पास अच्छा ऑप्शन होने वाला है। देखो इनको मैंने हमेशा से प्रेफर करा है दोस्तों इस पूरे सीरीज में। जो फर्स्ट मैच हुआ था उसमें इनका सिलेक्शन कम था, लेकिन उसमें भी इन्होंने 34 रन करे 15 गेंदों में दोस्तों। उसके बाद 74 रन करे और हमने हर मैचेस में इनको रखा है और इन्होंने परफॉर्म कराए। अभी तक अगर एलन के बारे में बात करें, चार जो टी ट्वेंटी मैच इन्होंने खेले दोस्तों, उसमें तकरीबन तकरीबन 250 प्लस इन्होंने रन करे, तो आप फॉर्म देख सकते हो। तो मैं इनको लेके चल रहा हूँ। और न्यूजीलैंड के ग्राउंड जो होते हैं ना, बैटिंग फ्रेंडली होते हैं दोस्तों, तो वहाँ पे जो है बैट्समैन का दबदबा रहता है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। बाबर आजम के बारे में बात करें, भले ही पाकिस्तान अभी तक कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं जीती है यहाँ पे दोस्तों, लेकिन इनका रिकॉर्ड अच्छा रहा है दोस्तों। अगर आप देखोगे लास्ट मैच में 19 रन करे, अगर लास्ट मैच को छोड़ो तो उससे पहले तीन मैचेस में लगातार 50 प्लस का इन्होंने स्कोर करा है। मतलब अपनी जो जिम्मेदारी है वो आसानी से ये निभा रहे हैं दोस्तों, तो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, आप इनको लेके चल सकते हैं। वहीं फिलिप्स के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पे, तो देखिए नंबर पाँच आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। लास्ट मिनट में सेवेंटी रन करे। अब तक इस चार टी ट्वेंटी मैच के बारे में अगर हम बात करें, तकरीबन वन ट्वेंटी प्लस रन इन्होंने करे हैं दोस्तों। बट इनको तभी ट्राई करिए जब न्यूजीलैंड की टीम जो है पहले बैटिंग करती है, या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर आप यहाँ पे टिम साइफर्ट को रख रहे हो दोस्तों, ठीक है, तो फिर आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। मैं फ़िलहाल टिम साइफर्ट को रख रहा हूँ, तो इसलिए मैं अभी के लिए इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ। चैंपियन के बारे में बात करें यार, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे हो जाता है, इसलिए मैं स्मॉल लीग में अभी सजेस्ट नहीं करूँगा, बट ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। आप कैसे ट्राई कर सकते हो, फिन एलन को ड्रॉप कर सकते हो, साइफर्ट को ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि टॉप ऑर्डर अगर जल्दी फ्लॉप हो गया तो चैंपियन की बैटिंग आ सकती है और बैटिंग आएगी तो ये परफॉर्म करके दे सकते हैं। फ़खर ज़मान का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। नंबर चार आपको खेलते हुए नजर आएंगे। अभी तक चार टी ट्वेंटी मैच के बारे में बात करें दोस्तों, तकरीबन 90 प्लस इन्होंने रन करे। बट यार ये जो है ना ओपनर अच्छा है, इस चीज़ को ध्यान में रखो। ये पहले ओपन ही करते थे, और नंबर चार पे अभी खेल रहे तो मुझे नहीं लगता कि यार इतना अच्छा ये परफॉर्म कर पाएंगे। वैसी बात हो जाती है कि इंडिया की शिखर धवन ओपनर है और उस उन्हीं शिखर धवन को अगर हम नंबर चार पे खिलाएंगे तो वो इतना अच्छा मुझे लगता है परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक ओपनर जो है ओपनिंग अच्छे से कर सकता है जिसे और रन बना सकता है, तो इसलिए मैं अभी फ़खर ज़मान को नहीं रख रहा। दोस्तों इस मैच में जो आपके लिए एक मस्त ऑप्शन होने वाले ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए Will Young होने वाले, इनको आप रख सकते हो, अच्छे प्लेयर है। हालांकि लास्ट मैच में चार रन पे आउट हो गए थे, बट उससे पहले अगर मैं बात करूं जो टी ट्वेंटी ये खेले थे सुपर स्मैश में, उनमें चार मैचेस में तकरीबन इन्होंने जो है वन सिक्सटी प्लस का रन करे थे। तो इस मैच में आप इनके ऊपर रिस्क लेके चल सकते हो। मैं इनको ज़रूर अपनी टीम में रखूँगा, लेकिन टॉस के बाद रखूँगा, फ़िलहाल नहीं रख रहा हूँ, लेकिन आप ज़रूर रख सकते हो। सैम आयूब के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, ओपन करते हुए नजर आएंगे। पीएसएल में देखा है आपने, हालांकि लास्ट चार टी ट्वेंटी मैचेस के बारे में बात करें तो 40 प्लस इन्होंने रन करे, इतनी अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे, लेकिन इसलिए मैं अभी नहीं रख रहा। लेकिन ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, ओपनर है, रन बना के दे सकता है दोस्तों। फरहान के बारे में अगर हम बात करें परफॉर्मेंस के बारे में, यार इनका अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे दोस्तों तो नंबर पाँच आपको खेलते हुए नजर आएंगे। लास्ट हालांकि पाँच टी ट्वेंटी मैच जो इन्होंने डोमेस्टिक ओवरऑल अगर जो खेले उसमें तकरीबन तकरीबन 200 रन इन्होंने करे होंगे, तो आप ट्राई कर सकते हो। बाकी बेस्ट ऑप्शन बैटिंग में एलन और बाबर आजम है और थर्ड ऑप्शन में Will Young को फिलहाल। वहीं दोस्तों अगर बात करें अब ऑलराउंडर के बारे में तो देखिए डेरिल मिचेल इस मैच में नहीं खेलेंगे दोस्तों, इनके प्लेस पे कौन खेलेगा वो मैं आपको बता दूंगा। बाकी यहाँ पे सेंटनर का आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है जो कि बैटिंग बॉलिंग आपको दे देते हैं करके, और स्पिन बॉलिंग करवाते हैं तो विकेट निकाल के दे सकते हैं। अभी तक रिसेंट तीन मैचेस के बारे में बात करूँ, हालांकि एक ही विकेट निकाले, बट बैटिंग से अगर देखोगे तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इन्होंने जो है ट्वेंटी नाइन रन करे। आप इनको कब रख सकते हो, जब न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करे तो रख लीजिएगा, क्योंकि उस केस में आपको बैटिंग से रन करके दे सकते हो। और सेकंड इनिंग्स में अगर न्यूजीलैंड अच्छा स्कोर करेगी तो प्रेशर बना सकते हैं, क्योंकि स्पिनर को हिट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इफ्तिखार अहमद आपके पास ऑप्शन होने वाले हैं दोस्तों, पर कुछ अच्छी इनिंग्स इन्होंने वैसे कई बार खेली है पाकिस्तान के लिए दोस्तों। ये आपको कभी-कभी बॉलिंग भी करवा के देते हैं, बट मे बी अभी तो बॉलिंग नहीं करवाते और नंबर छः पे खेलेंगे। इस सीरीज़ में बात करें चार मैचेस के बारे में दोस्तों तो तकरीबन थर्टी फाइव प्लस रन इन्होंने करे, थोड़ा डाउन चल रहा है परफॉर्मेंस, इसलिए अभी मैं नहीं रख रहा हूँ। नवाज़ आपके पास एक और अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं दोस्तों। बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करें, नंबर सात पे बैटिंग कर लेते हैं, प्लस बॉलिंग भी करवाएंगे, एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। हालांकि बहुत टाइम हो गए इतने विकेट नहीं निकाल रहे, बट बैटिंग इनकी अच्छी है और पाकिस्तान की टीम वैसे भी जल्दी आउट विकेट गंवा देती है, तो इनकी बैटिंग आ सकती है। लास्ट पांच मैचेस के बारे में बात करें जो इन्होंने टी ट्वेंटी खेले दोस्तों, हंड्रेड प्लस इन्होंने रन करे, हालांकि विकेट फोर निकाले, चार विकेट ही निकाले, बट मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ।
रचिन रविंद्र एक और आपके पास अच्छे ऑप्शन होने वाले जो कि इस मैच में डेरी मिचेल की जगह आ सकते हैं दोस्तों, और बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी करके दे सकते हैं, तो आपके लिए गेम चेंजर बन जा, बन सकते हैं। हाल ही में आपने आईपीएल में देखा होगा सीएसके के लिए इन्होंने जो है खेलेंगे ही ये, अगर आपने ऑप्शन में देखा होगा अच्छे प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग करेंगे। मैं फिलहाल इनको अपनी टीम में रख रहा हूँ, नहीं खेलेंगे तो हम टॉस के बाद देख ही लेंगे फिर दोस्तों। बॉलिंग के बारे में बात करें, शाहीन अफरीदी ओपन और डेथ में बॉलिंग डालेंगे, विकेट निकाल सकते हैं। अभी तक इस सीरीज के चार मैचेस के बारे में बात करूँ, सात विकेट निकाले, एक अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। टिम साउदी एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं जिनको आप अपनी टीम में लेके चल सकते हो। ओपन डेथ में बॉलिंग करते हैं, लास्ट पाँच मैचेस के बारे में बात करें या इस सीरीज के लास्ट चार मैचेस के बारे में बात करें, आठ विकेट ऑलरेडी निकाल चुके हैं, फिलहाल मैं इनको लेके चल रहा हूँ। रॉफ के बारे में बात करें दोस्तों, मिडिल ओवर्स और डेथ में बॉलिंग करवाते हुए आपको नजर आ सकते हैं। अभी तक इस सीरीज के चार मैचेस के बारे में बात करें, परफॉर्मेंस अच्छा गया है और सात विकेट इन्होंने ऑलरेडी चटकाए दोस्तों। मिलने एक और आपके पास ऑप्शन होने वाले, डेथ में आपको बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं दोस्तों। अभी तक अगर बात करें तीन मैचेस के बारे में तो ऑलरेडी सात विकेट इन्होंने भी निकाले हैं। फर्ग्यूसन अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करे तो ट्राई कर सकते हो दोस्तों। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, अभी तक इस सीरीज के जो मैच हुए दोस्तों, दो मैचेस में तीन विकेट निकाले, बाकी लास्ट पाँच मैचेस में अगर आप देखोगे ओवरऑल तो आठ विकेट इन्होंने निकाले। मिलने के बारे में हम बात करें दोस्तों, यहाँ पे देखिए ये जो पिचेस होने वाली है फास्ट बॉलर के लिए हेल्प यहाँ पे मिलती है दोस्तों, तो न्यूजीलैंड इसलिए जो है ज़्यादा फास्ट बॉलर लेके चल रहा है। मैट हेनरी के बारे में बात करें, लास्ट अगर हम चार मैचेस देखें इस सीरीज के तो इन्होंने भी आठ विकेट निकाले। बाकी वसीम जूनियर होने वाले हैं, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग करती है तो आप रख सकते हो, उस केस में अच्छे आपके लिए बन सकते हैं। हालांकि अभी तक रिसेंट अगर देखोगे इस सीरीज के चार मैचेस के बारे में दोस्तों, तो इन्होंने जो है तकरीबन तकरीबन छः विकेट निकाले। बाकी दोस्तों ग्रैंड लीग में जिनको ट्राई करना है या स्मॉल लीग में अगर ट्राई करना है तो जमान खान को करिए, ओपन में बॉलिंग करवाएंगे, विकेट निकाल सकते हैं। न्यूजीलैंड की तरफ से आप क्या कर सकते हो, ग्रैंड लीग में फिन एलन को ड्रॉप कर सकते हो, टिम साइफर्ट को कर सकते हो और जमान खान को अपनी टीम में रख सकते हो। उस केस में आपका ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बन सकता है। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में हम बात करें तो सात विकेट इन्होंने ओवरऑल निकाले। फिलहाल मैं अफरीदी, साउदी, हरीश रॉफ मिलने को अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ और यहाँ से हेनरी के साथ चल रहा हूँ। कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में बात करें दोस्तों, जिनको आप कर सकते हो, बाबर आजम एक अच्छे ऑप्शन होने वाले, मोहम्मद रिजवान के साथ आप जा सकते हो दोस्तों और एलन के साथ जा सकते हो। कैप्टन मेरे बाबर आजम रहने वाले फिलहाल के लिए और वाइस कैप्टन फिन एलन रहने वाले हैं। दोस्तों फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हो, आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए।
दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, कुछ नहीं करना, सिंपल सबसे पहले MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट मैच की वीडियो में।